बगएर खाने के हम तीन हपते रह सकते हैं बगएर पानी के तीन दिन लेकिन बगएर सांस के तीन मिनिट भी नहीं डबलो एचो के अनुसार पिछले साल सत्तर लाख लोगों की मौत ये पुलूशन से हुई है तो आज हम यही बात करने वाले हैं हमारी सांसें कैसे सलामत रहे हबा में तीन गड़बडियां होती हैं पहली कार्बन और डस्ट पार्टिकल्स दूसरी जहरीली गैसें और तीसरी ऑक्सिजन की कमी तो dust particles या carbon particles जिनकी बज़े से खांसी, अस्थमा जैसी respiratory problem होती है इनकी तरफ हमारा ध्यान है, awareness बड़ी है लेकिन oxygen की कमी, जो कि actual में शहरों की ज़ादा बड़ी, ज़ादा गंभीर समस्या हो गई है इसकी तरफ अभी हमारा ध्यान नहीं है हर वेक्ति को रोज 500 लीटर oxygen चाहिए और इतनी oxygen तभी मिल सकती है जब 11,000 लीटर ताजी हवा मिले जिसमें कम से कम 19% oxygen हो अगर oxygen का level इससे कम हो तो energetic feel नहीं होता है गोटन भी होने लगती है और शहरों में आजकल ऐसा काफी मैसूस होता है अगर oxygen का level ज़्यादा गिर जाया है तो शरीर के कई हिससे काम करना बंद कर देते हैं 10% पर दिमाग काम करना बंद कर देता है और 6% पर तो मौत हो जाती है ऐसे कई cases हुए हैं जब लोग बाग कार के अंदर बच्चे को सोता हुआ छोड़ गए AC on करके है और जब लोट के आए तो बच्चा मरा हुगा मिला एक और चीज जो आज कल काफी बल रही है वो यह है कि जिनके घरों में AC है उनके हां cancer बल रहा है और इसका कारण भी oxygen की कमी है क्योंकि जब AC लग जाता है घर में तो खिड़कियां बहुत कम खुलती है और खिड़कियां खुलती नहीं तो ताजी हवा आती नहीं है और oxygen का level कम हो जाता है cancer cell और normal cell के metabolism में ये फरक होता है कि cancer cells को oxygen नहीं चाहिए तो जब कभी भी low oxygen का environment बनता है cancer cells proliferate करने लगती है और ऐसा तब बहुत जादा हो जाता है कि जब घर में कोई pesticide spray किया गया हो या good night, all out जैसी कुछ fumes हो तो आज की सबसे बड़ी चुनौती यह है कि oxygen के level को कैसे maintain किया जाए तो इसका एक तरीका तो यह है चलो भाग चलने जंगल की ओर लेकिन यह सब तो नहीं कर सकते हैं तो जो यह नहीं कर सकते हैं उनके लिए सुझाव number one यह है कि घर में अगर AC है तो उसे तुरंत निकाल के कवाली को दे दे क्योंकि जब तक AC नहीं जाएगा खिड़किया नहीं खुलेगी और जब तक खिड़किया नहीं खुलेगी तब तक 11,000 लीटर पर परसन हवा अंदर नहीं आएगी और इस से कम हवा में काम नहीं चलेगा क्योंकि बाहर की हवा में already oxygen कम है दूसरा काम ये करें के घर में जितना भी गहर जरूरी समान है वो जरूरतमन लोगोंको दे दे क्योंकि जितना जाधा खाली स्पेस होगा उतना जाधा हवा की आने की रहनी की गुंजाइश बनेगी कई लोगों के घरों में ऐसा है के घर समान से पटे पड़े हैं अब घर में अंदर खाली जगे नहीं तो हवा आये कैसे और हर सामान अपनी कुछ ना कुछ वैपर्स भी छोड़ता है तो अगर सामान कम होगा तो हम उनकी वैपर्स से भी बचेंगे और तीसरा काम जो हम सब को करना चाहिए वो यह है कि हमें खुद अपना एयर पॉलूशन कम करना चाहिए कार की जगे हम पबलिक ट्रांसपोर्ट से जा सकते हैं क्योंकि एक लीटर डीजल या पेट्रॉल दस हजार लीटर हवा खाता है और शहरों में आजकल ऐसे हालात बन गए हैं कि जितनी हवा हम लोग नहीं खा रहे हैं उससे ज़्यादा कारें खा रही है तो हमें अपना कारवन फुट्प्रिंट कम करना होगा हमें खरीदारी भी कम करनी चाहिए सिर्फ वोई समान खरीदना चाहिए जो बहुत ज़रूरी हो क्योंकि हर समान के बनने में एर पॉलूशन होता है चौथा काम ये करें कि ऑक्सिजन के प्रोडक्शन पर ध्यान दे घर में आगे पीछे बालकनी में चट पर जहां कहीं भी जगए हो पेड़ पौध ही लगा दे जमीन में लगाएं जमीन नहीं है तो गमला में लगाएं लेकिन ध्यान ये दें कि पीड़ पौधों पर कभी भी पैस्टिसाइड न डाले कई लोग घर में बड़े बड़े गार्डन लगा लेते हैं और फिर पैस्टिसाइड डाल देते हैं तो अक्सिजन के आने का जितना फायदा नहीं, उससे जादा नुकसान हो गया पेस्टिसाइड का और इस सब के बावजूत भी जंगल की सेर को जरूर जाएं क्योंकि आफ्टर आल असली हवात हुई है क्योंकि आफ्टर आल असली हुई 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 है